तो यह विडियो पूरी दमाकेदार होने वाली है क्योंकि ए वीडियो में हम बहुत ज्यादा पिटे हैं इसलिए पूरी वीडियो बिना स्किप्प करेंड तक देख कर जाना आपको मजा ही आजाएगा शुरू में अभी हम थोड़ी बहुत लड़ाई कर रहे थे ऐसी निकालनी अभी मेर को आती नहीं कि लॉबी के अंदर बंदूख कैसे रखते पर अगली बार से मैं जरूर लॉबी के अंदर बंदूख लाऊंगा और इनको उड़ाएंगे तो मैच शुरू हो चुका है बिना किसी देरी के शुरू करते हैं लाइक सब्सक्राइब शेयर ज स्कॉर्ड उतर चुकी है हमारे इदर एक नहीं तीन तीन स्कॉर्ड पर हम उतर रहे हैं फाउंडेशन पर देखो नीच अब बंदा जा रहे है एक तो अभी के लिए हमको थोड़ा साइड से होके उतरना पड़ेगा इदर पूरी स्कॉर्ड आ चुकी है एक और तो हमें थोड़ा बच कर रहना पड़ेगा स्कॉर्ड से इनकी किसी को तो आक्ती गन मिल चुकी है मेरे को भी मिली गी है आक्ती गन कौन सी गन है ये स्नाइपर है ठीक है ठीक ठाक है स्कॉर्प इसका मेरे को स्कॉर्प वाली जो गन नहीं अच्छी लगती है वह सामने एक बंदा दिख चुका है एड़ लगांगा उसके एक मर गया कि अब इतर से मैं फिर से और बंदे ढूंडने पड़ेंगे और मेरे को एक और बंदूख भी चाहिए एक और बंदा मिल चुका है मार भाई उसे हुमारे टीमेंड ने उसको थोड़ा कम कर दिया लोग पर अभी मैं उसे पूरा माव दूंगा इसना इसी है ना करें दिखे ने रावांदा में उसे मार देता है और मिर को ऎक और किमिल जाता है הल है इस वीडियो में भाई अतना फिटेहना किसी ने सोच इनआ होएगी कि इतना ज्वांदा तो इतना ज्यादा पिटाना हम को इस वार पर इनियुसार को नहीं होता है कहीं पर तो है इधर की साइड में है राध्य वो आषय将 रह सी निग्टा अब इंदर से पीछे जाना पर्देगा व्रना वो फिर से मारेंगे मैदर तोनी है जो और हमारे ऊपर है इदर किसों को मार दिया वाग गया अगर नीचे उत्रह इसको मारूँघ गया हुँआ कि मारते है फाल ये मैज पहली जारे थालकर आपया जाए entonces कि अबिदर कर दे स्पिंव कर दे दे अगर कर दिया मज़े ही और करदे रिवाइब लग तो निराक की करेगा 800 कोईन तो शाहिद से किसी को तो किया है इसने रिवाइब 400 कोईन होगे ना क्योंकि इसके पास क्या भाई रिवाइब निकिया इसने चलो बैक ही आना पड़ेगा अब क्या ही कर सकते हैं कि रेडी कर दिये दुबारे से मैची दर से शुरू होजेगा लॉबी में जाने की जरूरत नहीं है किसी बंदे को इसने रिवाइब करती है और हमने क्या लेना अभी हमको बैक ही जाना पड़ेगा क्या ही कर सकते हैं मेरका तो नहीं लगता कि यह कर पाएगा रिवाई रेडी करो मैच फिरू हो गया प्री फायर इंडिया अभे यह सोई गया इधर ही अभे मर गया क्या आपको मेरी वाज कम आरी होएगी यह गोलियां यह बहुत चला रहे हैं यार इस बार मैं भाई मरूंगा नहीं इस बार पूरा देख कर जाना इस बार तबाही मचाएंगे अगर अभी जग आपने लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दो और चैनल को सस्क्राइब कर दो बेल आइकन को आउन कर दो तांगी तुम लगातार वीडियो देखता हो सबसे पहले वीडियो आपके पासी आएगी बेल आइकन को दबा दो फिर से वही वाला मैप है आई थिंग यह मैप कलहारी है ना शायद से मैप का मेरे को नाम नहीं पता है अगर आपको पता है तो जरूर बताना नीचे कमेंट में कि रिफाइनरी पर उतर रहेंगे रिफाइनरी पर आई थिंग बंदे कम होते हैं उदर अराम से बच सकते हैं रिवाइवल पॉइंट भी आइदर उत्तरी मैप में कितने बंदे हैं निकलना पड़ेगा तुड़ा साइड होना पड़ेगा मां तो इस वाली फांडेशन पर सामने वाली पर उतरूंगा वहां पर कॉइन पड़े हैं किदर से अभी मेरे को उपर जाना है उपर से कॉइन उठाने है उदर से कोई बंदूग ढूननी है और तो क्या ही करना कि पैने भाई के गन्या है पता नहीं लग रावी इधर से कहां जाएं इधर एक बार राम निकालते हैं अगर इधर कुछ हुआ है नीचे तो क्या ही मिलेगा उदर यतनी राम से खुलता नहीं हो चाप भी चाहिए होती है शाय से खैर कि माइन में लगा सकता हूं ऑ पर अभी के लिए चातकू को लेकर जाएंगे कि या कि इना चाहिए चाहिए लग रहा है रहा है डिज्च गन है मिलगी एक और मिलगी यह इसका मैं स्षप सही है इसका भी सही है अगर आपको गंज के नाम पता है जो भी गंज में उठाऊ उनका नाम जरूर बताना हर एक गंज का नाम जरूर बता देना कमेंट में मेरे को इतना पता नहीं है गंज के नाम एर का पता है, एकके का पता है, और तो उजी पता है, और इतने पता नहीं, अगर मैं हारा तो मेरी रैंक सीधा नीचे गिरेगी, एकदम, कोई बंदा है, I think, वो बंदा है, नहीं बंदा है, नहीं बंदा है, कैप्चर करके क्या ही करोगे भाई, अभी कौन सा कुई मरा है, इधर से, इधर चलें क्या, इधर ही चलते हैं, इधर तो क्या ही करना, इधर कोईंस भी हैं, पहले तो कोईंस उठाओ, कि अब इदर से कोई बंदा ढूंडते हैं एक तो किल निकालना भाई तना भी वह नहीं करना कि हारें बहुत मुश्किल कि इसलिए मेरे को इस बार नहीं मैं चाओता कि हारूं कि बाग की पता नहीं अभी के लिए क्या होएगा क्या नहीं कि इदर से कुछ एक बंदा तो नहीं मेरे को अभी के लिए दिखा पंदूख भी ठीक ठाक है यह कहा है ग्लू बॉल ग्लू बॉल तो मैं यूज ही नहीं करता है यह वाली गन उठाओं यही उठाते हैं इस वही लग रही है इदर से नीचे जां सकते हैं और क्या गर सकते हैं यह वाली गन का स्कॉप भी तगड़ा है स्कॉप वाली गन सही रहती है न अच्छी उससे निशानने में तो स्कॉप लगाकर ही लगाता हूं ज्यादा तर इदर से पीछे थोड़ी बहुत बंदूख है इसको देख ले ओग तो क्या ही करनी दूसरी बंदूख ठीक है कि नब्बे गोली है नब्बे तीस है कि एक सो बीस गोलिया है कि मेरे को थोड़ा समान दे दो यार कि इदर कुछ नहीं मिल रहा है इदर बहुत कम समान है यार बैक पैक फुल होने वाला है उसके बाद दिक्कत होईगी जब बैक पैक फुल होएगा थोड़े बाद रिसोर्सिस तो है अगर किसी को बाई सारे टिम मेट किनी दूर है और मेरे से इदर से जीप में चलें क्या जीप में ही चलते है जलो मंदा तो इदर क्या ही होएगा अभी के लिए अब है का भाई यह सी ठोकी जा रहा है कि वाल्फन पॉइंट है पर हमेरे को तो क्या ही करना कोई तो बंदा है इगर गोलियों का निशान है उतरना पड़ेंगा अरे बाबा कोई भी बंद होएगा देखना अब नत्तग्ड़ा मागों वाब यह जो भी बंदा दिखा मेरको अभाई को मारा ह। आई मेरे भाई को मारा ह। आई मेरे को मारा भाई जाला एक निशाना निह लगा बंधा भाई अई बैंट गये भाई डूब गया फायदा नहीं अब अभी भी हो सकता है मैं अगर इसको बचाऊंगा, इधर से भागेंगे इधर से हम अब हम अभी हम इडिकित लगाएंगे और इदर से उदर जाएंगे ये कितना इजी विन्न हो रहा है अरे भाई मार दिया किदर से मारा भाई बचाने मता यार यार वो बचाने आ गया और ना बचे आते हम प्रतानी किसने वारा चलो भाई अब तो कुछ नहीं हो सकता बस रेंक गिरी तो नहीं है चलो यह बात चाहिए और तो क्या है अब चवब करेक्टर में नेंस्ट वीडियो में च खासे खोली कि नुदा मकाम हो फोना तो इद़र भी थोड़ा वाइंस मिला है system और तो कुछ नहीं मिला में एक श्किन मिली यह और और नहीं कुछ मिला तो गौईस आच की वीडियो में इतना ही लिख स्फ्रीब शेर जडरूर करना अगर मज़ा है अगर आपने नहीं किया है, Ranch को लिख स्फ्रीब शेर करना to मिलते है नएक्स वीडियो में किसी नई वीडि उडों के साथ और नेर टोपिक के साथ तब के लिए Bye Bye много झाल